नमस्कार, Desi Tips hindi के एक नए और फ्रेश एपिसोड में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यहाँ आज के इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि नाखूनों की लंबाई किस प्रकार से बढ़ाई जाए। वैसे तो अगर आप ढूंढने जाए बाज़ार में तो कई प्रकार की क्रीम और कई प्रकार के ऑयल आपको मिल जाएंगे जो कि दावा करते हैं कि नाखून की लंबाई बढ़ जाएगी, मगर उनसे कुछ फ़ायदा तो नहीं होता, साथ ही साथ आपने जो पैसे खर्च किए थे वो भी वेस्ट जाते हैं। तो यहाँ दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ नाखूनों को किस प्रकार से घरेलू नुस्खे से बढ़ाया जाए। वैसे तो यहाँ हम दो से तीन चीज़ें यूज़ करेंगे और ये आपका ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और आपके ज़्यादा पैसे भी इसमें खर्च नहीं होंगे। लड़कियां आजकल देखा जाए तो बहुत नाखून बढ़ाने की शौकीन है। वैसे तो अगर देखें तो बाज़ार में जो नकली नाखून मिलते हैं उनसे भी कुछ लड़कियां काम चला लेती है, मगर आप ये नुस्खा कुछ दिन यूज़ करेंगे तो आपको जो बाज़ार में नकली नाखून कुछ वगैरह जो मिलते हैं उनको लगाने की ज़रूरत नहीं रहेगी। यहाँ इस नुस्खे में हम केवल दो चीज़ें यूज़ करेंगे। सबसे पहली चीज़ तो आपके सामने ही आपको दिख रही होगी, यहाँ मैंने दो से तीन इस तरह की लहसुन की कलियाँ ले ली है, तो आप लहसुन की कलियाँ ले लीजिए। उसके बाद दोस्तों आपको इस तरह की एक खाली कटोरी ले लेनी है छोटी सी, और उसमें दोस्तों हम दूसरी जो चीज़ यूज़ करेंगे वो है कस्टर्ड ऑयल। तो ये ऑयल आपको बाज़ार में बड़ी आसानी से मिल जाएगा। अगर आपके पास नहीं है तो आप बाज़ार से ले लीजिए। ये ऑयल स्किप ना करें तो बेहतर अच्छा होगा, क्योंकि ये ऑयल अगर आप यूज़ करेंगे एरंडी का तेल तो इनसे आपके नाखून बढ़ेंगे तो सही, मगर साथ साथ बहुत मजबूत भी होने वाला है। तो यहाँ लगभग आप छोटा सा आधा चम्मच जितना ये जो कस्टर्ड ऑयल है ये आप इस तरह की एक खाली कटोरी में यहाँ आप ले लीजिए। बस दोस्तों आपको इतना सा ही ऑयल चाहिए। फिर ये नुस्खा आप तीन से चार दिन भी यूज़ कर सकते हैं। फिर आपको लहसुन की कली इस तरह की ले लेनी है और लहसुन के जो छिलके हैं वो आप अच्छी तरह से निकाल दीजिए। उसके बाद इसको ऊपर से लगभग से इस तरह से थोड़ी सी काट लीजिए। आप यहाँ देख सकते हैं आपको इतनी सी अच्छी तरह से यहाँ काट लेनी है। उसके बाद ये जो लहसुन की कली है वो आपने जो यहाँ कस्टर्ड ऑयल लिया था उसमें आप इस तरह से डीप कर दीजिए। डीप करने के बाद आपको इस नुस्खे का यूज़ करना है रात को सोने से पहले। फिर जहाँ भाई जिस उंगली का भी आप जो नाखून है वो अगर आप बढ़ाना चाहते हैं वहाँ आपको इसको लगाना है। आप किस प्रकार से लगाएंगे, आपको ये जो कली है वो इस प्रकार से यहाँ आपको रब करनी है। लगभग से आप तीन से चार मिनट इस तरह से करेंगे तो आपके नाखून तो बढ़ेंगे ही, साथ साथ अगर आपके नाखून थोड़े से बढ़ते हैं और ज़्यादा टूट जाते हैं तो वो परेशानी से भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। आप यहाँ इस तरह से लगभग दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह से मालिश कर लीजिए। और दोस्तों आपको इसको वॉश नहीं करना है, पूरी रात भर आप इसको रहने देंगे। तो अगर सुबह उठ के आप थोड़ा सा गर्म पानी ले लीजिए और उनसे अच्छी तरह से वॉश करें। अगर हो सके तो आप नींबू के जो छिलके होते हैं उनसे भी आप अपने नाखूनों को वॉश कर सकते हैं। हफ्ते में लगातार आप इसका यूज़ कीजिए। लगभग आप सात से आठ दिन इसका यूज़ करेंगे तो आपको इसका जो रिजल्ट मिलेगा वो देखने लायक होगा, बहुत ही अच्छा होगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मैं मिलूंगा किसी ऐसे ही नए नुस्खे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।